दोस्तों, भारत आए दिन नई नई टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहा है और ये टेक्नोलॉजी लोगों के सामने तब आती है जब यह पूरी तरह से तैयार हो जाती है। इसलिए ये कोई नहीं जानता कि भारत कब और कौन सी टेक्नोलॉजी तैयार कर रहा है। और जब दूसरे देशों के सामने वो टेक्नोलॉजी आती है, तब भारत उस फ़ील्ड में सबसे आगे निकल जाता है और इसी वजह से दूसरे देशों का उससे टक्कर लेना मुश्किल हो जाता है। इसी वजह से चाइना समेत जापान और कुछ अन्य देश भारत की टेक्नोलॉजी पर अपनी नज़रें बनाए हुए हैं। दरअसल, इन सभी देशों को यह डर है कि कहीं भारत इनकी टेक्नोलॉजी के मामले में इन्हें पीछे छोड़कर आगे न निकल जाए। आज भारत जिस मुकाम पर पहुँच गया है, उसे सोचकर इनकी पहले ही हवा टाइट हो चुकी है और इसलिए इन्हें यह डर सता रहा है कि कहीं भारत इनसे इतना आगे न निकल जाए कि उसे कभी पकड़ ही न पाए। लेकिन दोस्तों, ये देश चाहे भारत पर कितनी ही नज़रें क्यों न लगाए रखें, लेकिन भारत की टेक्नोलॉजी का पता तो इन्हें उसके लॉन्च होने के बाद ही चलेगा। आज भारत आत्मनिर्भर बन गया है और इसी ताकत ने यहाँ के वैज्ञानिकों के उत्साह को भी बढ़ाया है और भारतीय वैज्ञानिक भी अब एक बेहद एक दुर्लभ टेक्नोलॉजी का निर्माण कर रहे हैं। ये ऐसी टेक्नोलॉजी है दोस्तों, जिसका तोड़ किसी दूसरे देश के पास नहीं है और इस समय एनर्जी सेक्टर में आगे बढ़ने के लिए भारत जीजान से कोशिश कर रहा है, क्योंकि यही वो एक पावर है जिसके इशारे पर पूरी दुनिया को भारत चला सकता है। इसलिए तो भारत की नज़रों से न केवल बायोडिग्रेडेबल कचरा, बल्कि फ़सलों से पैदा हुए एग्रीकल्चरल बेस भी नहीं बचा है। भारत इन्हीं कचरे से एनर्जी उत्पन्न करने की तरीके खोज रहा है। इसी कामयाबी को देखकर तो आज पूरी दुनिया हैरान रह गई है। चाइना, रशिया और जापान अभी तक खुद को तकनीक का बादशाह समझते आ रहे थे। वहीं भारत की लगातार बढ़ती ताकत को देखकर इन देशों का जज्बा गिरता जा रहा है। इसी वजह से सभी देश आज भारत के आगे झुकने को तैयार हो चुके हैं और आज के समय में पूरी दुनिया क्लीन और ग्रीन एनर्जी पाने के लिए जीतोड़ कोशिश में लगी है। जिस तरह से प्रदूषण बढ़ता जा रहा है, उसके सामने इंसानों का अस्तित्व भी खतरे में आ चुका है। इसलिए क्लीन एनर्जी के नाम पर हाइड्रोजन फुल एनर्जी को देखा जा रहा है और इन सभी को फ्यूल ऑफ़ द फ्यूचर भी कहा जा रहा है। अब इनका प्रयोग दोस्तों पेट्रोल डीजल की जगह शुरू हो चुका है और इसी वजह से आज अरब देश अपने फ्यूचर को लेकर परेशान है। भारत ने अपनी एनर्जी डिमांड को पूरा करने के लिए एक अनोखा तरीका खोजा है और इस बार भारत कचरे से नहीं बल्कि घास से अनलिमिटेड एनर्जी निकालने की कोशिश में लगा है। दोस्तों, ये इस तरह की घास होती है जो लंबाई में हम इंसानों से भी ज़्यादा बड़ी हो जाती है और इसे आप लोग बाँस के नाम से भी जानते होंगे, जो कि बड़े काम की चीज़ है। इससे लोग घर भी बनाते हैं और कुछ लोग इससे बहुत तरह की चीज़ों का निर्माण करते हैं। सबसे बड़ी बात तो यह है दोस्तों कि बाँस का उपयोग न केवल गाड़ियों के इंजन के लिए, बल्कि थर्मल प्लांट के कोयला बनाने के लिए भी किया जाएगा। ये प्लानिंग अब केवल पेपर तक सीमित नहीं रह गई है, बल्कि इसका काम अब जमीनी लेवल पर शुरू हो चुका है। दोस्तों, ये इतनी ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी है जिसके ज़रिए अगर हम कम लागत में ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब जरा सोचिए दोस्तों, जब हम जिस बाँस को यही फूंक दिया करते थे, इसका प्रयोग अब एनटीपीसी बायोएथेन और कोयला बनाने में करेगी। और दोस्तों, भारतीय वैज्ञानिकों ने ऐसा काम कर दिया है जिसके बारे में शायद किसी ने सोचा भी नहीं होगा। इस खबर को जानने से पहले आपको बाँस की खेती के बारे में जानना बहुत जरूरी है। हमारे भारत में पंद्रह तरह के बाँस पाए जाते हैं। चाइना के बाद अगर कहीं बाँस की सबसे ज्यादा खेती होती है तो वो भारत है। एक रिपोर्ट की माने तो भारत में एक साल में तीन मिलियन बाँस की पैदा होती है, जबकि फिर भी विश्व के बाँस बाजार में भारत का केवल चार प्रतिशत ही शेयर मौजूद है। और इसी कारण से दोस्तों हजारों टन बाँस को ऐसे ही सड़ने के लिए फेंक दिया जाता है। अभी तक जिस बाँस पर किसी की नजर नहीं गई थी, वहाँ अब एनटीपीसी की नजर पहुँच गई है। दस अप्रैल को इस एग्रीमेंट को साइन किया गया है और यह प्लांट असम के बोंगाई गाँव से शुरू होगा। असम को दोस्त इसलिए चुना गया है क्योंकि वहाँ पर सबसे ज्यादा बाँस की पैदावार होती है और कुछ बाँस तो यहाँ पर सड़ने के लिए ही छोड़ दिया जाता है। गर्मियों में इसी बाँस को थर्मल प्लांट में कोयले की भारी कमी देखने को मिलती है और तभी हमें ऑस्ट्रेलिया समेत अन्य दूसरे देशों से इंपोर्ट करना पड़ता है। और अब इसी बाँस का प्रयोग एनटीपीसी थर्मल पावर प्लांट के लिए करेगी और वहीं जिस बायो इथेनॉल को इस प्लांट में जनरेट किया जाएगा, जिसका इस्तेमाल इंजन में किया जाएगा। वैसे दोस्तों केंद्र सरकार ने 2025 तक पेट्रोल में 20 प्रतिशत एथेनॉल मिलाने का लक्ष्य रखा है। यह बाँस आधारित इथेनॉल का उपयोग करने के लिए एक बड़ा अवसर पैदा करता है। उन्होंने कहा कि केंद्रीय मंत्री अमित शाह के सहयोग से देश भर में बाँस आधारित एथेनॉल उत्पादन परियोजनाएँ स्थापित की जाएँगी। इसके बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट में लिखकर जरूर बताएँ। एक बार फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।